शारदीय नवरात्रि का पूजन आश्विन मास के शुक्ल पक्ष में किया जाता है। प्रथमा से नवमी तिथि तक मां दुर्गा के नव रूपों का पूजन किया जाता है। इस साल नवरात्रि का पूजन 7 अक्टूबर से प्रारंभ होकर 15 अक्टूबर तक किया जाएगा। मान्यता है कि मां दुर्गा शारदीय नवरात्रि में अपने मायके आती हैं। यहाँ रहकर अपने भक्तों के सभी दुख दूर करती हैं। ज्योतिषाचार्यों के अनुसार मां दुर्गा हर बार अलग-अलग सवारी पर सवार होकर आती हैं, जो भविष्य में होने वाली घटनाओं का संकेत देता है। शास्त्रों के अनुसार मां दुर्गा हर नवरात्रि में अपने बच्चों भगवान गणेश, कार्तिकेय, देवी लक्ष्मी और सरस्वती के साथ अपने मायके आती हैं। नौ दिनों तक मायके में रहकर फिर शिवलोक में चली जाती हैं। मान्यता है कि हर बार मां दुर्गा अलग-अलग सवारी पर सवार होकर आती हैं, जिनके अलग-अलग अर्थ हैं। ज्योतिषाचार्यों के अनुसार इस साल नवरात्रि की शुरुआत गुरुवार के दिन से हो रही है, जिसका मतलब है मां दुर्गा डोली पर सवार होकर आएंगी। देवी भागवत पुराण के अनुसार जब नवरात्रि की शुरुआत गुरुवार या शुक्रवार से होती है तो इसका अर्थ मां की डोली पर सवार होकर आने से है। मां का अपने मायके या भक्तों के घर आना और उन्हें अभय दान प्रदान करना हमेशा ही शुभ होता है। लेकिन ज्योतिषाचार्यों के अनुसार मां दुर्गा का डोली पर सवार होकर आना भविष्य के लिए अशुभ संकेत दे रहा है। ज्योतिषाचार्यों के अनुसार मां का डोली पर सवार होकर आना प्राकृतिक आपदा, महामारी और देश में शासन व्यवस्था में अस्थिरता का संकेत दे रहा है, जिसके कारण हमें भविष्य में समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन ये संकेत है मां दुर्गा का पूरी श्रद्धा और मनोयोग से पूजन करने का। मां दुर्गा का पूजन सभी दुखों और कष्टों को हर लेगा। News Wing की ब्यूरो रिपोर्ट।